हे गाईज क्या हाल चाल हैं आप सभी के स्वागत है आप सभी का गोरकपुर रेलवे स्टिशन की अपडेट में आज की इस वीडियो में अमरित भारत परियोजना के तहत गोरकपुर रेलवे स्टिशन के री डवलप्मेंट को लेकर में आपसे चर्चा करने जा रहा हूं गोरकपुर रेलवे स्टिशन आने वाले दिनों में वल्ड क्लास बनने जा रहा है A to Z गोरकपुर रेलवे स्टिशन का रिटारिंग रूम गोरकपुर रेलवे स्टिशन का वेटिंग रूम या फिर गोरकपुर रेलवे स्टिशन का प्लैटफर्म छोड़िये पूरा ही कह देता हूं कि गोरकपुर रेलवे स्टेशन ही बदल दिया जाएगा कितनी सारी चीजें आने वाली दिनों में आपको देखने को मिलेंगी न वह इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे नए आए हैं और भा उबडेट को गोरकपुर रेलवे स्टेशन नाम तो साइध आपने सुना भी होगा बीते दिनो काफी जादा चर्ड़ चर्चित था क्यूं क्यूंकि देश का सबसे लंबा प्लैटформ रखने वाला भारती रेल्वे का ये रेल्वे स्टिशन था और गोरकपुर रेल्वे स्टिशन का पुनर विकास किया जाना है पताते चलूं गोरकपुर रेल्वे स्टिशन को दुबारा से बनाया जाएगा पुनर निर्माड में 498 करोड रुपे की लागत आईगी और NER यानि North Eastern Railway में इस्थित ये एक Headquarter भी है गोरकपुर Railway Station को last year ही decision मिल चुका था यहाँ पे दुबारा से reconstruct करने का redevelopment करने का और गोरकपुर Railway Station का redevelopment अब हो भी रहा है और गोरकपुर Railway Station को 149 वर्स बाद पहली बार 498 करोड रुपे में दुबारा से पुनर विक्सित किया जा रहा है और इसी लिए गोरकपुर Junction को आप कह सकते हैं कि City Center के रूप में 50 वर्सों की अविशकताओं को ध्यान में रख्ते हुए यहाँ पे विक्सित किया जाएगा Junction पर आपको बजट होटल और रेस्टोरान की सुईधा भी मिल जाएगी अब ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि गोरकपुर Railway Station का Redevelopment किया जा रहा है देखिए गोरकपुर Railway Station अपने आप में आइकोनिक है और यहाँ पर मौझूद Footover Bridge, Roof, Plaja पलकी Platform पर भी जो कि सबसे लंबा Platform है उसके उपर भी यात्रियों को पैदल चलना पड़ता था महिला बुजूर्ग विशेशकर बच्चों को और दिव्यांग जनों को 1333.333 मीटर लंबे Platform पर एक छोर से दूसरे छोर तक अगर आवगमन करना भी पड़ता था तो ऐसे में कई बार ट्रेने चूट जाती थी और कई बार उनकी चलते चलते सासे निकलने लगती थी विश्व में दूसरा सबसे लंबा Platform इस समय गोरकपुर Railway Station पर है और यात्रियों को यहाँ पे कई बार असविधा होती है क्योंकि जो ट्रेनों का Platform है ना वो कई बार Platform नमबर 2 से 1 पर Change कर दिया जाता है कई बार 3 नमबर Platform पे लगा दिया जाता है ऐसे में यात्रियों को अचानक से दोड़भग करनी पड़ती है और एयरपोर्ट की तरज पे यहाँ पे अब दो ट्रेवलर लगाए जाएंगे हलाकि जो दो ट्रेवलर लगेंगे उससे बहुत कुछ आपको फायदा मिलेगा बताओंगा जंक्सन के पुनर विकास के अंतरगत जो ट्रेवलर लगाने का प्रस्ताओ है ना उस पे भी मुहर लग चुकी है साथ ही में आपको इस टेशन से बाहर जाने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी अब क्योंकि गुरकपुर रेलवे स्टेशन पे आपकी मन चाही हर एक चीज मिलेगी आप खरीदारी भी कर सकेंगे निर्माड कारे आरंब हो चुका है और सुरुवात में प्लैट्फोर नंबर एक पर बंद पड़े बीच वाले एफ ओबी के पास पस्चिम तरफ में एक नया एफ ओबी बनाया जा रहा है रेलवे प्रशाशन ने प्राथ मिक्ता के आधार पर नया एफ ओबी बनाने का काम यहाँ पे मत्वपूर नी लिया है पिछली साल 7 जुलाई 2023 को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने आधार सिला रखी थी और अगले 3 सालों में आपका गोरकपुर जंक्शन रेलवे स्टिशन तयार हो जाएगा अगर मैं ट्रैवलर की बात करूँ तो ये एक एसकेलेटर टाइप की स्वचलित सीड़ी होती है जो कि आप कह सकते हैं कि वैसे तो ऊपर चड़ने के लिए प्रियोग की जाती है लेकिन जो ट्रैवलर है ना यहाँ पे समतल फर्स पि लगाया जाएगा ताकि आप अगर उसके उपर खड़े हो जाते हैं तो प्लैटफोन नमबर दो से प्लैटफोन नमबर एक तक आपको चलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी वो खुद बखुद आपको दो से एक पर पहुचा देगी बस यही फाइदा है और साथी में कई सारी नई नई चीज़े बनाई जानी हैं जैसे कि 17,900 वर्ग मेटर के अंदर यहाँ पे गोरकपुर रेलवे स्टेशन की नई बिल्डिंग का निर्माड कार रहे होगा गोरकपुर रेलवे स्टेशन का जो एंट्री गेट है ना 7,400 वर्ग मेटर में दुबारा से बनाया जाएगा 10,800 वर्ग के अंदर आपको रूफ कलाजा भी देखने को मिलेगा 300 वर्ग मेटर में आपको गोरकपुर रेलवे स्टेशन पर टिकट काउंटर्स जो हैं वो दुबारा वनते हुए नजर आएंगे और 6,300 वर्ग मेटर में आपको गोरकपुर रेलवे स्टेशन पर नई वेटिंग एरिया और वेटिंग रूम देखने को मिलेंगे लगभग 3,000 व्यक्ति एक साथ बैट कर प्रतिक्छा कर सकेंगे 1,80,000 से ज़्यादा यातरी डोजाना सफर भी कर सकेंगे अलाकि अभी भी कम नहीं है नौर्थ इस्टन रेलवे में है और नौर्थन की और इस्टर्न की ज़्यादा तक गाडियां ज़्यादा तक ट्रेने यहीं से होकर गुजरती हैं और इसलिए गोरखपुर जंक्शन रेलवे स्टेशन एक बहुत ही महत्वेपूर रेलवे स्टेशन है और आने वाली दिनों में मैं आपको गोरखपुर डोमिन गड़ थर्ड रेल लाइन की प्रोग्रेस भी दिखाऊंगा और साथी साथ में बताते चलूँ आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि आपकी गोरखपुर रेलवे स्टेशन से चलने वाली या गुजरने वाली सबसे इंपोर्टेंट ट्रेन और सबसे फेवरेट ट्रेन कौन सी है मैं भी देखूं कि लोगों को कौन कौन सी ट्रेने पसंद आती हैं गोरखपुर से रखता हूं जब तक के लिए रखेगा आप लोग अपना ख्याल होप टू सी यू अगेन बाई बाई गाईज